पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं city post live और मैं हूं आपके साथ प्रभाकर पांडे। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के पूर्व केंद्रीय मंत्री ashwini kumar choubey ने नाराजगी जताई है और जेपी नड्डा और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखकर उन्होंने अपनी नाराजगी जताई है। उन्होंने कहा कि भागलपुर में जो कार्यक्रम हो रहा था, अनुग्रह नारायण मेडिकल कॉलेज में जो कार्यक्रम हो रहा था, उसमें मेरे उपस्थित अनुपस्थिति में ही वहाँ उद्घाटन हुआ है और एक नागरिक, भागलपुर के नागरिक होने के कारण भी मुझे आमंत्रण नहीं दिया गया, जिसके कारण मैं नाराज़ हूँ और मैं घोर नाराज़गी जताता हूँ। इस तरह का पत्र लिखकर जेपी नड्डा और नीतीश कुमार को नाराज़गी व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि जिस तरह से मुझे अनदेखा किया गया और मैं भागलपुर से ही हूँ और भागलपुर के नागरिक हूँ, नाग एक भागलपुर के नागरिक होने के कारण ही मुझे आमंत्रण देना चाहिए था, मुझे आमंत्रित नहीं किया गया। यह कहते हुए नाराज़गी जताए और पत्र लिख दिया। जेपी नड्डा को और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखकर नाराजगी व्यक्त किया है। आपको बता दें कि जेपी नड्डा केंद्रीय केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री बिहार दौरे पर आए हैं और बिहार को स्वास्थ्य के क्षेत्र में बड़ा सौगात दिया है, जहां आई जी I am S में रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी का उद्घाटन किया, तो वहीं भागलपुर में अनुग्रह नारायण मेडिकल कॉलेज में दो सौ बेड का स्पेशलिटी अस्पताल का उद्घाटन किया। साथ ही साथ मोतिहारी में भी स्वास्थ्य केंद्र का उद्घाटन किया, जिसमें बीस बेड का व्यवस्था किया गया है, साढ़े सात करोड़ लागत से बना है। वो पूरे बिहार में कम गया जिले में भी जाकर उन्होंने उद्घाटन किया है। इस तरह पूरे बिहार के कई जिले में स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित कई अस्पतालों में हरी झंडी दिखाया है। तो वहीं भागलपुर में भी डॉक्टर अनुग्रह नारायण कॉलेज में दो सौ बेड का स्पेशलिटी अस्पताल का उद्घाटन हो रहा था, जिसमें जेपी नड्डा वहां उद्घाटन करने गए थे। तो भागलपुर से ही पूर्व सांसद ashwini choubey वहीं के नागरिक हैं, तो उनको आमंत्रित नहीं किया गया था। इसको लेकर वो नाराज हो गए और उन्होंने पत्र लिख दिया जेपी नड्डा को और नीतीश कुमार को। पत्र के माध्यम से नाराजगी जताई और उन्होंने लिखा कि समय बहुत बलवान होता है और समय का इंतजार है। इस तरह के अपने पत्र में उन्होंने लिखा है और नाराजगी व्यक्त की है। तो इस तरह के भारतीय जनता पार्टी के नेता के द्वारा नाराजगी व्यक्त किया गया। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे के तमाम खबरों के लिए बने रहें मेरे साथ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।